हेलो गाइस, हाई, कैसे आप सब आय हो पच्चे होंगे गाइस, तो मैं हूँ नंजिनी और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हम एक होम रेमेडी. तो गाइस, मेरी जो आज की हम रेमेडी है, वो हमारे हाथों के कालपन को दूर करने के लिए है। आप फेस देख लीजिए और हाथ देख लीजिए तो हमारे हाथ बहुत ज्यादा काले नजर आने लगते हैं तो फेस के साथ सथ हम अपने हाथों का भी ख्याल रखने की बहुत ज़ादा जरुवरत हैं तो आज मैं आपको रेव्यू करके दिखाऊंगे कैसे आप घर में अपने हातों को अच्छा स्मूद साफ और टैनिंग रिमूब बना सकते हैं तो गाइस यह मैंने ले लिया है एक चमच बेशन और आधी चमच हल्दी है और यह अच्छा दूध है विटमीनी के दो कैपसूल और आधा नीवो अब इन तीनों ही चीज़ों को तीनों चारों चीज़ों को मैं लोग मिक्स कर लेंगे तो गाइस चुम शुरूर करते हैं यह मैंने ले लिया है जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया है बेशन और हल्दी अब मैं इसमें इसकी कंसिस्टेंसी जो गाड़ी या पतली हमें बनानी है उसी के कॉर्डिंग इसमें दूद मिलाएंगे तो हम इसे ना बहुत ज्यादा ब बनाएंगे ताकि अच्छे से हमारे हाथों के लिए लग जाए यह मैं से गूल लूँगी और मैं आपको भी कैमरा बैक करके दिखाती हूं यह दिखो गाइस मैंने यह इतना गाड़ा पेस्ट बना के त्यार कर लिया है यह दिखो यह हमारे हाथों के लिए काफी है और और इसकिन अच्छे भी करता है चाहे वह फेस की हो या बॉड़ी की हो अब मैं इसमें मिला लूँ है विटमिनी के दो कैपसुल तो टीक्यों गाइस यह में कैपसुल डाल लूँ है इस तरीके से अच्छी से नहीं चोड़ लूँगी इनको विटमिनी के कैपसुल गाइस मैं इसलिए मिला रही हूँ तो कि यह मारी स्किन को स्मूध बनाने में काफी अच्छी हेल्प करेंगे और भी संतों जैसे कि आप जानते ही है कलर को भी फियर करता है और इसकिन अच्छी भी करता है तो यह दिखिए गाइस यह गाड़ा पेस्पन के तयार है और अब मैं इसे हातों पर लगा लूँ ही इस तरीके से आप चाहें तो हातों से भी लगा सकते हैं मैं ब्रस से इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए इस पैक को मिस तरीके से लगा लेगे पूरे हाथ पर यह हमारी स्किन का कालर पंतु दूर करे गई और जो टैनिंग है उसको भी रिमूब करेगा हाथ हमारे फट जाते हैं तैन मैं उसको भी ठीक करेगा और सबसे अच्छी बात कि हाथों का कलर फ्यार करेगा कि अच्छा नहीं लगता है इसकी फेस साफ है और हाथ हमारे इतने काले तो सभी लोग नोटिस करते हैं तो हाथों को भी साफ रड़ों हो ज़ूरी है यह देखो इस तरीके से आप यह पैक को आप लगा लेंगे गाइस बहुत ही एच्छी रेमेडी आए यह यह दो इस तरीके से और यह हमारी कौनी जो है काली हो जाती है यहाँ पर हम थोड़ा ज्यादा सा प्रोटेक्ट लगा लेंगे इस तरीके से अपने बेसन को इस तरीके से लगा लेंगे यह दिखो गाइस यह मेरे हाथ पे लग गया है ऐसे ही हम अपने दूसरे हाथ को भी कर लेंगे तो यह दिखे गाइस मैंने अपने हाथों पर लगा लिया है और अब हम इसे ऐसे ही पास से दस मट के लिए से छोड़ देंगे अपने हातों पर लगा रहने देंगे इसे ढृइ होने के लिए चोड़ देगे तो यह दिखेए गाइस यह डृइ हो चुका है अब हम क्या करेंगे हलका से हाथों को गीला कर लेंगे और दीरे-दीरे हलके हाथों से मसाज करेंगे ताकि जो भी गंदी है वो स्क्रबिंग की तरीके से टैनिंग निकल जाएगी तो यह देखिए आप इस तरीके से हलके हलके हाथों से कि यह कॉंज़कल फासे दस मेंंट मसाज करेंगे और फिर इने गुण गुण पानी से हाथों को मिखें जैन lay लोड़ें का सब्सक्राइव कराया है इस तरीके से कहनी क he mental routine करने निहीं अब कमपलीट तक रिएंगेा और इस तरहतकर जोंगा कि यह इस तरीके से यह देखो कि यह तरीके से यह तो यह दिखे गाइस मेरे हाथ पहले से स्मूथ शाइन और काला बंज हो रहता वह भी काफी रिमूव हो गया है कितने अच्छे साफ नजर आ रहे हैं यह देखो मैंने यह कोई एडिटिंग नहीं किया आप खुदी देख लीजिए कि यह देखो काफी स्मूथ और शाइनी नजर आ रहे हैं कोई भी होम रेमेडियो गाइस आप उसको हफते में दो से तीन वार करें आपको रिजल्ट अपने आप दिखाई दे जाएंगे पंदर दिन के अंदर तो गाइस आपको मेरी यह रेमेडी कैसे लगी आप मुझे बताएं और मेरी वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करना में बिल्कुल भी न भूलें गाइस तो बाई गाइस टे क्यार